Good evening friends, good evening friends. चलो फिर कल हमने मेरे ख्याल से एपी एंड जीपी कंप्लीट किया था। उसके पहले we have completed time value of money, उसके पहले we have completed ratio proportion logs indices. Okay, तो रेशियो प्रोपोर्शन लॉग्स इंडाइसेस में ये पॉइंट नंबर 17 के बाद में मेरे ख्याल से डायरेक्टली आपके पास पॉइंट नंबर 26 प्रिंट हुआ था, बराबर है ना? तो ये बीच, उसके बीच के कुछ पॉइंट्स है, मिसिंग पॉइंट्स है, बराबर है ना? तो ये मिसिंग पॉइंट पहले कंप्लीट कर दिया हम लोग, करेंगे कंप्लीट? ओके, चलो पॉइंट नंबर 18 आपके पास प्रिंट रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, ना तो सिर्फ देखो इधर, कोई आपको लगेगा कि समझेगा कि कोई जैसे नहीं लिखने से कोई ग्रेट फर्क नहीं पड़ने वाला है। चलेगा बच्चों? यस। तो चलो पॉइंट नंबर 18, ratios are unit free, ये तो सबको पता है। तो कहना है से ratio can be express without any unit of measurement. Ratio can be expressed, ratio can be express. जो लोग ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं उनको भी बता दूं, रेशो का एक पेज सिर्फ एक पेज मिसिंग था, अब पूरे बुक में कहीं पे और कुछ कोई मिसिंग नहीं है, तो उतना पेज हम सिर्फ कंप्लीट कर रहे हैं पहले, ठीक है। Ratio can be express without any unit of measurement, without any बोलो यूनिट ऑफ मेजरमेंट, सही है। For example ratio of A and B's income is two is to three. अब इसमें है क्या कुछ लिखा हुआ, 2 lakhs, 3 lakhs, crores, billions, millions, कुछ है क्या? Example let's say ratio of incomes, ratio of incomes of A comma B comma C is two is to three is to eight. कहीं पे भी इसमें यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, फिर भी हमने रेशो तो बता ही दिया ना, इसलिए ratios are unit free, ratios are unit free. Okay, online students के लिए वापस बता दूं, अगर बाई चांस आपके पास ये पेज नहीं है तो CA Vinod Reddy channel पे जाके ये एक दो पेज का पीडीएफ है, मैंने वहां पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है। ओके, वो आपको डाउनलोड करना है। Okay, if A is to B is two is to three, B is to C क्या दिया है बोलो, four is to seven, and C is to D क्या है, eight is to one. Find A is to B is to C is to D, ये क्वेश्चन है। एंड ये आ गए तो फिर A is to D find करना, B is to D find करना कोई बड़ी बात नहीं है। तो एक मिनट ध्यान दो आप यहाँ पे, मुझे बताओ ए इज टू बी दिख रहा है, बी इज टू सी, इन दोनों में ऐसा कौन सा टर्म है जो दोनों में है? बी, बी है, तो बी पहले रेशो में क्या है, 3 एंड दूसरे में 4, ये सेम करना पड़ेगा आपको। तो आप बताओ वो 3 एंड 4 को सेम करने के लिए दोनों को 12 में कन्वर्ट करते, आपको लगता है कि सर कैसे कन्वर्ट करें? आप बताओ, ये सिर्फ 3 को उठा के 12 किया तो चलता है क्या? नहीं। तो 3 को 12 करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ता है? 4 से। तो मल्टीप्लाई करना है तो दोनों, दोनों टर्म को करो, तो क्या आएगा फिर ये बोलो eight is to twelve, and यहाँ पे दोनों को 3 से मल्टीप्लाई करो, twelve is to twenty one. And ऐसा देखते हैं आपको समझेगा कि A is to B is to C कितना आया। हाँ बोलो, eight is to twelve is to twenty one, ये है A is to B is to C, and साथ साथ में सी इज टू डी कितना है आप ही बताओ, बोलो एट इज टू वन। ध्यान है क्या बच्चों? तो आप मुझे बताओ ये A is to B is to C and C is to D में कोई टर्म है क्या जो दोनों में है? सी है, तो पहले रेशो में सी क्या है? 21, दूसरे में 8। तो ऐसा कोई टर्म है क्या जो 21 एंड 8 दोनों के मल्टीपल के लिस्ट में है? चलो 168, समझता है क्या? तो पहले रेशो को सारे टर्म को 8 से मल्टीप्लाई करो, हाँ करो, A is to B is to C सबको 8 से मल्टीप्लाई करो, 64 is to 96 is to 168, and यहाँ पे सी इज टू डी दोनों को 21 से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा बोलो? 168 is to 21। Do you agree my friends? तो ये सब देखते हुए बताओ A is to B is to C is to D कितना आया, जल्दी बताओ। A is to B is to C is to D कितना आया? 64 is to 96 is to 168 is to 21। अब बताओ ये अगर आ गया तो इसके बाद में और एक दो जो क्वेश्चन पूछे वो तो चिल्लर है फिर, अगर ये आंसर आप फाइंड कर सकते हो तो, तो क्या क्वेश्चन दिया और दो बताओ। ए इज टू डी, तो बोलो देयरफॉर A is to D क्या आंसर है? 64 इज टू 21। और क्या क्वेश्चन पूछा है बोलो? B is to D, B is to D क्या है बोलो? 96 इज टू 21। तुम चाहो तो 96 इज टू 21 को 32 इज टू 7 ऐसे भी लिख सकते हो, उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है। यस और नो? तो बताओ ये बचे हुए दो क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया हमने। एक बार A is to B is to C is to D आने के बाद तो कुछ भी नहीं ना यार इस क्वेश्चन में फिर। यस और no? Next, if quantity increases और डिक्रीजेस, ये तो अपन ने ऑलरेडी पढ़ा है। इन द रेशियो ऑफ बोलो A is to B, then new quantity is equal to new quantity B of original quantity A. तो न्यू क्वांटिटी का क्या फॉर्मूला है बोलो? Old quantity into multiplying ratio, where multiplying ratio is reciprocal of given ratio. And original quantity का क्या फॉर्मूला है? New quantity into given ratio, new quantity into given ratio. याद है ये कंसेप्ट आपको? जस्ट उसके बाजू में एक छोटा सा क्वेश्चन देता हूं, लिखो, लिखोगे क्या आप? क्वेश्चन नहीं, डायरेक्ट इंफॉर्मेशन देता हूं, समझा क्या? Suppose A's income is rupees 7 lakhs, A's income कितना है? 7 lakhs. His income changes, his income changes in the ratio of, in the ratio of 21 is to 29, 21 is to बोलो 29. Find his new income, find his बोलो मेरे भाई new income, find his new income. तो बोलो new income is equal to बोलो मेरे भाई, न्यू इनकम फॉर्मूला, फॉर्मूला बताओ। New income is equal to old income into multiplying ratio. <clears throat> Old income into multiplying ratio. तो कितना था ओल्ड इनकम बताओ एक बार? 7 इंटू मल्टीप्लाइंग रेशियो क्या रहेगा? 29 by 21. Answer is 9.7 into 29 by 21 करो ना बच्चों, तो 29 divide by 3, answer is 9.66666 lakhs. 9.666 lakhs is the answer. Tough था बच्चों ये, ये उसका न्यू इनकम है, तो न्यू इनकम का क्या फॉर्मूला है? Old income into multiplying ratio. And new देके ओल्ड पूछा होता तो new income into given ratio is old income, is the old income. समझा क्या? चलो, population of a city is X, population, population of a city कितना है? X, and population changes in the ratio of P is to Q. Find new population. चलो बोलो न्यू पॉपुलेशन का formula, new population is equal to, बोलो मेरे भाई, old population into multiplying ratio. तो old population into multiplying ratio, तो बोलो ओल्ड पॉपुलेशन कितना है? ओल्ड पॉपुलेशन कितना है? एक्स, मल्टीप्लाइंग रेशियो क्या होगा? Q by P. तो answer is Q X by P. Q X by P is the new population. Tough है बच्चों ये, new population is Q X by P. समझा क्या? चलो, inverse ratio of inverse ratio of A is to B, क्या आंसर रहता है? ए इज टू बी। कैसे चेंज क्यों नहीं हुआ? इनवर्स ऑफ इनवर्स, इनवर्स किया और वापस इनवर्स किया, वापस उधर ही आएगा ना। Duplicate ratio of sub duplicate ratio P is to Q is P is to Q. क्यों बच्चों चेंज क्यों नहीं हो रहा है? डुप्लीकेट ऑफ सब डुप्लीकेट, मतलब पहले स्क्वायर रूट किया और बाद में स्क्वायर किया, तो वापस उधर ही पहुँच गए तुम लोग। नेक्स्ट बोलो, triplicate ratio of sub triplicate ratio of M is to N is M is to N. Sub triplicate of triplicate of X is to Y is X is to Y. समझाना बच्चों, क्यूब रूट करके क्यूब किया या क्यूब करके क्यूब रूट किया, वापस उधर ही आ गए ना तुम लोग। Next, sub duplicate ratio of duplicate ratio of U is to V is U is to V. Any doubt my friends? Next, find duplicate ratio of inverse ratio of five to seven. ये क्वेश्चन हो जाएगा क्या सॉल्व? चलो बोलो, क्वेश्चन क्या पूछा एक बार बताओ। डुप्लीकेट रेशियो ऑफ, हाँ बोलो, डुप्लीकेट रेशियो ऑफ, बोलो Seven is to five. ये क्वेश्चन है, नहीं समझा आपको। Duplicate ratio of inverse ratio of five to seven, तो inverse ratio five to seven लिख दिया मैंने, जो सेवन इज टू फाइव था। तो बोलो what is duplicate ratio of seven is to five? Answer दो। Forty nine is to twenty five, forty nine is to twenty five is the duplicate ratio of seven is to five, सही है। Next, find triplicate ratio of sub duplicate ratio of twenty five is to forty nine. एक मिनट क्वेश्चन देखो, ये ऐसा है क्या आंसर बताओ। ट्रिप्लिकेट रेशियो ऑफ, ये क्वेश्चन पूछा है ना, ट्रिप्लिकेट रेशियो ऑफ, हाँ बोलो, फाइव इज टू सेवन। तो tell me my friends whether answer is one twenty five is to three forty three, five cube is to seven cube. कितने लोगों को समझाए, ईमानदारी से बताओ। Okay good, very good, okay चलो twenty fifth, find compounded ratio of, क्या बोल रहा है ये, फाइंड बोलो कंपाउंडेड रेशियो ऑफ, किसका कंपाउंडेड रेशियो फाइंड करना है उसको बोलो, duplicate ratio of two is to three. चलो बोलो duplicate ratio of two is to three क्या होता है, four is to nine. Triplicate ratio of nine is to four, बोलो नाइन इज टू फोर का ट्रिप्लिकेट बताओ, seven twenty nine is to sixty four. Sub duplicate of eighty one is to sixty four, answer दो, nine is to eight. Sub duplicate of five hundred and twelve is to twenty seven, sub duplicate of five hundred and twelve is to twenty seven, मेरे ख्याल से under root five hundred and twelve is to under root twenty seven, कोई चांस नहीं है तुम्हारे पास, यही है ना, यस और नो? अरे सब डुप्लीकेट बोला है मेरे भाई, आप टाइपिंग एरर किया रहेगा बोल के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते, समझा है? जो दिया है वो सॉल्व करना रहता है, समझा या नहीं? चलो इन सबका कंपाउंडेड रेशियो फाइंड करना है। क्या होता है compounded ratio? Product of antecedents is to product of consequents. तो बोलो प्रोडक्ट ऑफ एंटीसीडेंट्स क्या है? Four into seven twenty nine into nine into under root five hundred and twelve divided by बोलो nine into sixty four into eight into under root twenty seven. सही है क्या? कुछ कैंसिल होता है तो करो। Seven twenty nine divide by nine कितना आता है? एटी वन। ये एटी वन तो पक्का है या नहीं? और देन उसके बाद फोर टू जा एट, और कुछ होता है क्या सॉल्व? बोलो मेरे भाई, और कुछ सिंप्लीफाई होने वाला है क्या? चलो एक काम करते हैं, देखो हो तो होगा और थोड़ा सिंप्लीफाई, आपको ध्यान देना पड़ेगा सिर्फ। टेल मी ये एटी वन बचा है क्या, नाइन बचा है क्या? अब बताइए फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व को मैं 256 इंटू टू ऐसे लिख सकता हूँ क्या? अंडर रूट 256 इंटू टू ऐसे लिख सकता हूँ क्या? लिख सकता हूँ क्या? एंड चलो बताओ, इधर डिनोमिनेटर में क्या बचा है? ये 2 बचा है, इसको मैं अंडर रूट नाइन इंटू थ्री ऐसे लिख सकता हूँ क्या? सही है क्या बच्चों? 64 भी बचा, तो ये 64 इंटू नाइन बराबर है ना? 64 इंटू क्या था? इंटू 64 लिखोगे इधर, चलता है क्या? चलो बोलो, ये 81 इंटू नाइन ये भी एज इट इज लिखता हूँ। बोलो अंडर रूट 256 कितना आता है? 16 into root two, do you agree? Divided by बोलो 2 इंटू ये अंडर रूट नाइन क्या आएगा? 3 इंटू रूट थ्री इंटू 64, सही है क्या? तो बोलो ये 16 फोर जा 64, उसके बाद बोलो 3 थ्री जा 9, डू यू एग्री? फिर उसके बाद में ऊपर 3 दिख रहा है ना, ये नीचे का रूट थ्री कट करके इसको मैं रूट थ्री कर सकता हूँ क्या? कर सकते हैं कि नहीं? यस और नो? चलो बोलो फिर आंसर क्या आ रहा है फाइनली? क्या बचा न्यूमरेटर में? 81, 81 into root three into root two, इतना ही बचा है ना? यस और नो? या 2 भी है? 2 नहीं ना, ऊपर का था ना वो। यस और नो? तो 81 root six divided by 8 is answer. Do you agree? नहीं समझा आपको शायद। 81 रूट सिक्स डिवाइड बाय 8 ये आंसर है क्या? रूट सिक्स कहाँ से आया समझा क्या हो? Root three into root two. Comfortable है बच्चों या नहीं? राउंड फिगर में आंसर चाहिए था आपको, नहीं ना? कोई प्रॉब्लम नहीं ना? कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते कि नहीं अपन? कंपाउंडेड रेशियो का कंसेप्ट क्लियर है क्या? क्या होता है कंपाउंडेड रेशियो? लिखो इधर नीचे, compounded ratio is equal to, compounded ratio is equal to होता है product of antecedents, product of antecedents is to product of consequents, product of antecedents is to product of consequents. सही है बच्चों? Product of antecedents is to product of consequents is the compounded ratio. आप हो इसमें कंफर्टेबल? यस। चलो फिर ये रेशियो ऑलरेडी हो चुका था, जस्ट एक आज फॉर्मेलिटी जो बचा हुआ था वो अपन ने कंप्लीट किया, बराबर ना बच्चों? यस और नो? चलो फिर चलिए कंटिन्यू। कौन सा चैप्टर स्टार्ट करना है अपने को आज? इनइक्वालिटीज एंड इक्वेशंस। क्या पेज नंबर है?
Page number 81, inequalities and equations ना, inequalities and equations. चलिए स्टार्ट देन। क्या मूड नहीं है क्या आज आपका? हम्म, है ना? ऐसा लग नहीं रहा है आज, देखिए कुछ ऐसे नाराजगी दिख रही है। क्या टेंशन है? वर्ल्ड कप का टेंशन है? फिर क्या टेंशन है? सैट, आज सैटरडे क्या? कल है, परसों है। हाँ, परसों की मैच का टेंशन है। क्लास को तो छुट्टी है परसों, मेरा तो छुट्टी है भाई। हम्म, मैं, मैं दिन भर लेक्चर लूँगा, औरंगाबाद में लेक्चर है मेरा, सुबह 12 घंटे का लेक्चर होता है। ओके चलो करें कंटिन्यू हम लोग। हम लोग क्या भाई, छुट्टी भी रही तो तुमको रहती है भाई, हमको हमारे नसीब का होता है कि नहीं, है कि नहीं? अब उधर जाए, कल मैं प्रशांत सर जाएँगे, आ, 5 घंटे ट्रैवल करके जाएँगे उधर, गाड़ी चला के उधर रात को 12-1 बजे पहुंचेंगे, सुबह उठ के 7 बजे क्लास लेंगे, रात तक क्लास, दूसरे दिन वापस दिन भर क्लास, उधर से ड्राइव करके आएँगे, रात को 12-1 बजे पहुंचेंगे, सुबह 7 बजे क्लास है ही मंडे को, है कि नहीं? तुम अपना इंडिया पाकिस्तान एंजॉय करो, है कि नहीं? हम लोगों का तो यही इंडिया पाकिस्तान है। हाँ, हम भी देख लेंगे थोड़ा बहुत मैच, बट अमित सर क्या, अमित सर नहीं लेंगे लेक्चर। इंडिया पाकिस्तान के दिन कोई लेक्चर लेता है क्या? चलो करें कंटिन्यू हम लोग। ओके, जो भी लेक्चर ले रहा है उसको बोलो तुम देशद्रोही हो गए, जाओ पाकिस्तान बोलो, है ना? कम ज्यादा कोई इधर लोकल कोई तो कॉर्पोरेटर पकड़ के लाओ, बराबर है ना? चलेगा ना? मतलब भाई इंडिया पाकिस्तान के दिन कोई मैच देखता है क्या यार? कोई ऐसे मतलब, आ, क्लास लेता है क्या यार? बराबर है ना? अपने वैसे तो टीम मतलब ये इतना मेहनत कर रहे लोग, ये शर्मा कोहली, है ना, बराबर है कि नहीं? अपन नहीं तो कौन सपोर्ट करेगा ना यार, बराबर है ना? अपने बिना तो रोएँगे वो, वो बोलेंगे नहीं यार ये मैच नहीं देख रहे, क्या मतलब है खेलने में। आ जाए जमीन पे। ओके चलो, इनइक्वालिटीज एंड इक्वेशंस। ओके, तो इनइक्वालिटीज एंड इक्वेशंस ऑब्वियसली ये दो चैप्टर आप जानते हैं। तो लीनियर इक्वेशन स्टडी करने के लिए पहले अपने को ग्राफ्स का बेसिक पता होना जरूरी है। तो पहले अपन ग्राफ्स का बेसिक देख रहे हैं, ग्राफ का बेसिक देखेंगे क्या बच्चों? तो अब यहाँ पे समझो मैं यहाँ पे थोड़ी सी ऊपर जगह है, इधर मैं लेट से ये एक्सिस ड्रॉ कर रहा हूं, तो ये कौन सा एक्सिस है बताओ बच्चों? वाई। एंड ये कौन सा एक्सिस है? एक्स एक्सिस। तो सब जानते हैं ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। And X axis and Y axis divides the entire graph paper in 4 equal parts. उसको क्या बोलते हैं? 4 क्वाड्रेंट्स। तो ये कौन सा क्वाड्रेंट है? फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, उसके नीचे का थर्ड, एंड ये फोर्थ। याद रखो लेकिन सीक्वेंस, हाँ बच्चों, ये first second third fourth. First quadrant में एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, y भी पॉजिटिव होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में x कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, y निगेटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों निगेटिव एंड सेकंड क्वाड्रेंट में निगेटिव पॉजिटिव। अच्छा, ये रट्टा मार के याद करना पड़ेगा। थर्ड में देखने का नीचे एक्स एक्सिस पे देखो, एक्स निगेटिव वाई पॉजिटिव, सही है ना? सही बोल रहा हूं ना मैं? उल्टा बोला मैं, सेकंड बोला ना मैं? थर्ड में माइनस माइनस सही है क्या? मैं क्या बोला मैं? अच्छा ठीक है, जो भी है समझा ना आपको? ओके, तो अभी वापस करेक्ट बोलता हूं। फर्स्ट क्वाड्रेंट में x पॉजिटिव y निगेटिव, y भी पॉजिटिव। अरे x अभी यहां पे नीचे x कोऑर्डिनेट आएगा ना, आपको क्या मतलब समझ क्या रहे हो आप एग्जैक्ट? मुझे बताओ कोऑर्डिनेट कहां से फाइंड कर? अभी समझो एक पॉइंट रहेगा यहाँ पे, उसका एक्स कोऑर्डिनेट इधर ही रहेगा ना नीचे, एंड वाई कोऑर्डिनेट इधर रहेगा। गलत बोल रहा हूं क्या मैं? गलत है क्या? अच्छा, एक्स एक्सिस कहाँ है, वाई एक्सिस, वो तो करेक्ट लिखा ना भाई मैं, ठीक है, तुम्हारा नॉलेज ज्यादा है वैसे तो। फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स एंड वाई दोनों पॉजिटिव जिधर भी है, ठीक है। फोर्थ क्वाड्रेंट में x पॉजिटिव y निगेटिव, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों निगेटिव एंड सेकंड क्वाड्रेंट में x coordinate negative and y coordinate पॉजिटिव। क्लियर है? Therefore, inequalities representing first quadrant are x is greater than 0 and y is greater than 0. Inequalities representing fourth quadrant are, बोलो, x is greater than 0, y is less than 0. Inequalities representing third quadrant are, बोलो, x is less than 0, y is less than 0. And inequalities representing second quadrant are, हाँ बोलो, x is less than 0, y is, y is greater than 0. ये बेसिक सबको समझता है क्या बताओ? इतना बेसिक सबको समझता है क्या? ओके, ये कहाँ कहीं पे लिख के ले या जरूरत नहीं है कुछ लिख लेते, कहीं पे माय नोट्स है क्या चेक करो, इधर फर्स्ट पेज पे है क्या? इधर माय नोट्स में लिखो, लिख रहे क्या? चुप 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 करते रहते, पहले बोलना चाहिए ना मैंने, बराबर ना? अगोदर सांगायला काय होतं, मूर्ख कुठलं, हम्म, बराबर ना? और क्या बोलते हो?
This is y axis, x axis, ठीक है। यस, एक जन बोल रहा है सर खुद ही कंफ्यूज है। हाँ भाई, सॉरी बेटा, थोड़ा कंफ्यूजन हुआ था एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में। तुम हो ना लेकिन साथ में। चलो करें कंटिन्यू, करें कंटिन्यू। बताइए फर्स्ट क्वाड्रेंट है क्या? और एक बार लिख रहा हूं मैं, दिख रहा है सबको ये? फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, वाई भी पॉजिटिव होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट बोलो, एक्स पॉजिटिव, सही है, सही है। थर्ड क्वाड्रेंट में बोलो एक्स निगेटिव, वाई भी निगेटिव। एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में बोलो x negative and Y positive, सही है बच्चों? Tell me, inequalities representing first quadrant are x is greater than 0, y is greater than 0. Fourth quadrant, x is greater than 0, y is less than 0. Third quadrant, x is less than 0, y is less than 0. Second quadrant, x is less than 0, y is, do you agree? And what are the coordinates of origin? 0 comma 0. सही है? अच्छा, where is point 30 comma 0? बताओ 30 comma 0 कहाँ रहेगा? X axis, 0 comma 80 y axis, 0 comma minus 80 y axis, minus 80 comma 0 x axis, 0 0 origin. तो can I say if x coordinate is 0, point is on y axis. If y coordinate is 0, point is on x axis. Yes or no? Both the coordinates are 0, point is on both the axes, that is at origin. Origin is the only point which is on both the axes. Origin is the only point which is on both the axes. Inequalities representing first quadrant are x is greater than 0, y is greater than 0. चलो वापस आ जाओ अभी फर्स्ट पॉइंट पे। अब हम ये चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं ऑफिशियली। चलेगा बच्चों? चलो बोलो, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉइंट्स कौन से रहते हैं? बोलो।
बोलो पॉजिटिव पॉजिटिव, ऐसे लिख रहे हैं आप लोग। चलो सेकंड क्वाड्रेंट में negative positive, third quadrant negative negative, fourth quadrant positive negative, X axis plus comma minus कुछ भी हो सकता है, कॉमा जीरो, नहीं समझा आपको, प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है x coordinate, but y coordinate पक्का जीरो रहेगा। जैसे कि thirty zero, eighty zero, minus sixty zero, ये सब एक्स एक्सिस पे है। वाई एक्सिस, हाँ बोलो, जीरो कॉमा प्लस और माइनस, सही है क्या? Origin zero comma zero, do you agree? चलो बोलो inequalities, what are the inequalities representing first quadrant? X is greater than 0, y is greater than 0. Second quadrant, x is less than 0, मतलब x coordinate negative है मतलब x is less than 0, y coordinate positive है मतलब y is greater than 0. Next बोलो x is less than 0, y is less than 0. Next x is greater than 0, y is less than 0. Next बोलो y is equal to 0. Next x is equal to 0. Next x comma y both are equal to 0. तो याद रखो बच्चों, equation of x axis is y is equal to 0, equation of y axis is x is equal to 0. चलो मैं यहां पे लिख लेता हूं, equation of y axis is, चलेगा कैसे? Equation of y axis, y axis का क्या इक्वेशन है बोलो? X is equal to 0. Equation of y axis क्या है? X is equal to 0. And equation of x axis क्या है? Y is equal to 0. X axis ये भी एक लाइन है ना बच्चों, तो उसका एक इक्वेशन होगा। Equation of x axis is y is equal to 0, equation of y axis is x is equal to 0. ठीक है बच्चों, यस और no? Okay. Standard format, standard format of a linear equation is, बोलो standard format of a linear equation is ax plus by plus c is equal to 0, where a comma b cannot be 0 at a time, cannot be 0 बोलो at a time, और बोलो y is equal to mx plus c is also standard format of a linear equation, where m is the slope of the line. शायद आपको पता रहेगा ये, m is the slope of the line. Standard format of a linear equation is ax plus by. देखो बच्चों, इसमें से हर सेंटेंस एक पॉसिबल एमसीक्यू है, समझता है क्या आपको ये? Standard format of a linear equation is ax plus by plus c is equal to 0, where a comma b cannot be 0 at a time. मतलब a 0 हो सकता है, b 0 हो सकता है, बट दोनों at a time 0 नहीं हो सकते। समझा क्या? Next, graphical presentation of a straight line is known as linear equation.
लीनियर इक्वेशन ही ग्राफ पे जाके लाइन बन जाता है। Graphical presentation of a straight line is known as, बोलो, लीनियर इक्वेशन। सही है। लाइन इज अ सेट और कलेक्शन ऑफ, लाइन मतलब होता क्या है बोलो? लाइन वो सारे पॉइंट्स का सेट होता है who satisfy the given linear equation, who satisfy the given linear equation. तो लाइन इज अ सेट और collection of infinite points, set और कलेक्शन ऑफ, बोलो, इनफाइनाइट पॉइंट्स। कौन से इनफाइनाइट पॉइंट्स देन बोलो? Satisfying the given linear equation, satisfying the, बोलो बच्चों, given linear equation. Line is a set और collection of infinite points satisfying the given linear equation, satisfying the given linear equation. Is that clear? Okay. Slope of a line ax plus by plus c is equal to 0 is, क्या होता है स्लोप बोलो? Minus a by b. Slope का फॉर्मूला प्लीज याद रखो बच्चों। And what is slope of the line y is equal to mx plus c? Slope of y is equal to, अगर आप कोई भी इक्वेशन को y is equal to mx plus c के फॉर्म में लेके आओ, m represents the slope. Slope of y is equal to mx plus c is, बोलो, m. Slope of y is equal to mx plus c is, is m. तो लाइन इज अ सेट और collection of infinite points satisfying the given linear equation, satisfying the given linear equation. समझ आया क्या बच्चों? यस और नो? कुछ जाता है क्या दिमाग में? एक काम करो, पेज नंबर 85 पे आ जाओ, वहां पे कुछ ऐसा छोटा सा माय नोट्स ऐसे दिख रहा है क्या? दिख रहा है क्या? ओके, वहां पे एक छोटा सा पॉइंट क्लियर कर देता हूं मैं। और समझो मैं क्वेश्चन है आपको, draw the line, draw the line x plus y is equal to 30, draw the line x plus y is equal to 30, ये क्वेश्चन है, ध्यान दे रहे हो बच्चों? Draw the line x plus y is equal to 30। अच्छा मुझे बताओ, points satisfying, points satisfying equation x plus y is equal to 30, तो x plus y is equal to 30 ये इक्वेशन सेटिस्फाई करने वाले कितने पॉइंट्स आप मुझे बता पाओगे? इनफाइनाइट, जिंदगी भर ऐसे पॉइंट्स बता सकते हैं। एक 10-12 भी बता दोगे क्या? हाँ बताओ। 0 30 चल सकता है ना? 30 0, 10 20, 20 10, 15 15 चल सकता है ना ऐसे? उसके बाद लेट्स से 5 25 चल सकता है ना बच्चों? 35 comma minus five, forty comma minus ten, one comma twenty nine, twenty eight comma two, thirty one comma minus one, जिंदगी भर चल सकता है ये तो। 0.50, 29.50, यस और नो? तो ऐसे कितने पॉइंट्स है बच्चों? इनफाइनाइट। ऐसे इनफाइनाइट पॉइंट्स है। दो मिनट के लिए मान लो कि ये 10 है, ये 20 है और ये 30 है। Let's say this is 10, 20, 30। ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? तो अब मुझे बताओ 0 30 ये यहाँ पे रहेगा क्या? 0 30, 30 0 इधर रहेगा क्या? यस और नो? 20 कॉमा 10 इधर रहेगा, 10 कॉमा 20 इधर रहेगा, 5 कॉमा 25 इधर रहेगा, 15 कॉमा 15 इधर रहेगा, 25 कॉमा 5 इधर रहेगा, 35 कॉमा माइनस फाइव इधर रहेगा। तो अब बताओ ऐसे लाखों पॉइंट्स में अगर प्लॉट करता गया बच्चों, लाखों पॉइंट बोल रही, बराबर है या नहीं? तो इस लाइन पे पॉइंट्स आते रहेंगे ना। एंड अगर मैं लाखों करोड़ों पॉइंट ड्रॉ कर दिया, रुका ही नहीं समझो, मैं करोड़ों पॉइंट ड्रॉ कर दिया, तो एक समय पे मुझे समझेगा कि वो पॉइंट सारे पॉइंट्स मिला के एक लाइन ही बना रहे, उसमें गैप ही नहीं बचा कुछ। यस और नो? सारे पॉइंट्स मिला के एक लाइन ही बना रहे ना। तो ये लाइन है क्या? Line is a set of infinite points. कौन से पॉइंट जो मुझे तुम्हें पसंद है वो पॉइंट क्या नहीं, कौन से पॉइंट जो इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं वो पॉइंट्स, समझा या नहीं? तो line is a set of infinite points satisfying the given linear equation. समझा क्या? Therefore line is a set of infinite points satisfying given linear equation. Is that clear my friends? अब ये पॉइंट पेज नंबर 85 पे लिख लो छोटा सा पॉइंट। चलो हो गया बच्चों। Draw the line x plus y is equal to 30, ये क्वेश्चन था। Draw the line x plus y is equal to 30। तो ऐसा कोई भी इक्वेशन मैंने दिया बच्चों, तो आप मुझे बताओ, can you find out at least 2 points? Can you find out at least 2 points? बस वो 2 पॉइंट प्लॉट कर दो एंड लाइन ड्रॉ करो। आपको लग रहा है नहीं सर कम से कम 15-20 पॉइंट, अ, पुट करना पड़ेगा, जरूरत है क्या? मैं इसमें से कोई भी 2 पॉइंट भी प्लॉट कर लेता बच्चों तो लाइन तो यही होता ना। कोई भी 2 पॉइंट भी मैं प्लॉट कर लेता तो line would have been same और नॉट। लाइन मतलब दोनों साइड में अनलिमिटेड होता है, समझता है ना? सेगमेंट लिमिटेड होता है, सेगमेंट लिमिटेड होता है, करेक्ट है? तो इसमें से मैं कोई भी 2 पॉइंट ज्वाइन कर लेता तो line would have been same और नॉट। तो एक बार मुझे वापस लाइन का डेफिनेशन बताओ। Line is a set और collection of infinite points satisfying the given linear equation. Line is a set or collection of infinite points satisfying the given linear equation. Is that clear, my friends? समझा क्या? चलो वापस आ जाओ, आ जाओ। अभी कौन से पॉइंट में?
पॉइंट नंबर 6 में equation of the line and slope of the line. अच्छा बताओ, what is the slope of the line a x plus b y plus c is equal to 0 minus a by b. अब भी आपने ऊपर लिखा है थोड़ी देर पहले, slope of the line a x plus b y plus c is equal to 0 is minus a by b. तो बोलो ये लाइन का स्लोप क्या रहेगा, बोलो जल्दी। Minus eight by three, minus eight by three. Next line का स्लोप थ्री बाई इलेवन, क्यों माइनस कहाँ गया, माइनस क्या है इसका बोलो, माइनस बोलो थ्री बाय माइनस ए बाय, समझा ना, माइनस इलेवन। तो क्या आंसर है बोलो, इसका स्लोप क्या है, थ्री बाय इलेवन। तो अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ऑनवर्ड डायरेक्ट लिखूंगा, समझा ना। स्लोप क्या है, माइनस ए बाय बी, तो minus as it is, a कितना था थ्री, बी कितना था माइनस इलेवन, तो आंसर इज थ्री बाय इलेवन। चलो नेक्स्ट स्लोप बताओ, माइनस थर्टी थ्री बाय सिक्सटीन, पक्का क्या बच्चों, माइनस ए है माइनस थर्टी थ्री, बी है माइनस सिक्सटीन, वो माइनस माइनस कैंसिल हुआ, बट जो फॉर्मूला के अंदर माइनस है वो तो एज इट इज रहेगा, है ना। चलो नेक्स्ट थ्री एक्स, अच्छा this equation is as good as, एक मिनट ध्यान दो बच्चों, this equation is as good as three x plus zero y is equal to eighty three. तो बताओ इसका स्लोप क्या है, माइनस थ्री बाय जीरो, तो answer is not defined. Any number divided by zero, answer क्या रहता है, not defined. And zero divide by any number क्या रहता है, जीरो। अब इसको क्यों है क्या है इसका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं, समझ रहा है कि आपको ये रेगुलर बैच में बताया मैंने आपको ये सब। कोई भी नंबर डिवाइड बाय जीरो कैलकुलेटर पे भी करोगे तो एरर आ जाता है, नॉट डिफाइंड, समझ है आपको ये। चलो eight y is equal to sixty five, मतलब can I से this as good as zero x plus eight y is equal to sixty five, तो स्लोप क्या रहेगा बोलो, माइनस जीरो बाय एट, तो आंसर इज जीरो, आंसर इज जीरो। तो स्लोप का formula minus a by b है, समझ रहे हैं ना बच्चों। चलो नेक्स्ट लाइन का स्लोप बताओ, p by q, p by q slope, slope है क्या? नेक्स्ट बोलो minus two by six zero six three, do you agree? Next slope eight, next slope minus fifteen. आप ए बाय बी करके देखो ये वही आंसर आएगा। इतना फास्ट कैसे लिखा हमने, y is equal to m x plus c, तो m की जगह जो आ रहा है वो स्लोप। आप बाद में वो x इधर लेके minus a by b use करो, सेम ही आंसर आएगा, यस और नो। तो अगर equation y is equal to m x plus c के फॉर्म में रहेगा तो m is the slope, m is the slope. ये भी करोगे अपन, समझा क्या सबको? तो tell me whether slope is minus fifteen my friends. तो क्या फॉर्मूला है, slope of the line a x plus b y plus c is equal to zero minus a by b. But if the same equation is written in the form of y is equal to mx plus c, m becomes the slope of the line. पहले कुछ किया है नहीं किया है, व्हाट एवर इट इज, अब ध्यान देना अपना काम है ना मेरे भाई। अपन कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन तक पहुंचे, बराबर है कि नहीं, रेगुलर से लेके यहां तक पहुंचे, कुछ दिनों के बाद में राइट अपने को अपन बूस्टर रिवीजन करेंगे, कुछ दिनों के बाद वन डे मैराथन, एंड फिर वहां पे भी कुछ लोग क्वेश्चन पूछेंगे कि सर मैंने इतना किया तो चलेगा क्या, अभी तक मैंने कुछ नहीं किया है।
Equation of x axis is, बोलो, y is equal to 0. Equation of y axis is x is equal to 0. Equation of a parallel line to x axis is y is equal to constant 80, y is equal to 90. If equation of the line is y is equal to constant, it's a parallel line to x axis. If equation of the line is x is equal to constant, it's a parallel line to y axis. समझा क्या बच्चों? Slope of x axis and all the lines parallel to x axis is 0. नहीं समझा आपको? अच्छा, x axis का इक्वेशन क्या होता है? Y is equal to 0. X axis को पैरेलल लाइन का इक्वेशन क्या होता है? Y is equal to 30, y is equal to 40, y is equal to 50, कुछ भी रहने दो। तो y is equal to 50 ये इक्वेशन है समझो, तो उसमें minus a by b formula apply करो, a ही जीरो है ना, तो आंसर जीरो रहेगा कि नहीं slope? And tell me, slope of y axis and all the lines parallel to y axis is not defined. Slope of y axis and all the lines parallel to y axis is, बोलो, not defined. सही है? Okay. Equation of the line passing through the points x1 y1 and x2 y2 is, answer दो। Equation of the line passing through x1 y1 and x2 y2 is y2 minus y1 divided by y minus y1 is equal to, बोलो, x2 minus x1 divided by x minus x1. हो सकता है कि आपने इसके साइड चेंज करके कुछ दूसरा बनाया रहेगा। For example, y minus y one divide by y two minus y one is equal to x minus x one divide by x two minus x one, दोनों साइड का रेसिप्रोकल लिया, वो तो सेम ही बनेगा ना यार। या कोई बोलेगा y two minus y one divide by x two minus x one is equal to y minus y one divide by x minus x one, ये तो सेम ही हुआ ना, इसी पे अल्टरनेंडो अप्लाई किया। यस और नो? तो जो भी रहेंगे राइट, इसी को कुछ अदर फॉर्म में लिखा जा सकता है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप कोई एक भी याद रखो तो बस है। तो what is the equation of the line passing through x1 y1 and x2 y2? बोलो, y2 minus y1 is divided by y minus y1 is equal to x2 minus x1 divided by x minus x1. What is slope of the line passing through x1 y1 and x2 y2? Slope, ये दो पॉइंट में से जो जाने वाला लाइन है उसका स्लोप क्या रहेगा? बोलो, y2 minus y1 divided by x2 minus x1. अब देखो बच्चों, जो ऑनलाइन बैटिंग करे उनको भी बता दूं, कई अभी आईसीएआई स्टडी मटेरियल में उन्होंने इतना डिटेल में दिया ही नहीं है स्लोप, वो कोई टेंशन नहीं लिया है, बट वो क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, या इस कंसेप्ट पे बेस्ड जो क्वेश्चन है वो पूछते हैं, इसलिए अपने को ये पढ़ना जरूरी है। समझ में आ रहा है क्या? अगर आप आईसीएआई स्टडी मटेरियल अभी भी ओपन करके देखो, आपको दिखेगा ही नहीं ऐसे कोई फॉर्मूले उधर। समझ रहा है क्या? ओके, तो slope of the line passing through x one y one and x two y two, क्या फॉर्मूला है बोलो? Y two minus y one divided by x two minus x one. On solving two linear equation simultaneously, if we get x is equal to p and y is equal to q, then हाँ बोलो क्या होता है बोलो, p comma q is the point of intersection of those two lines.
नहीं समझा आपको? P comma Q is the बोलो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। समझो आपने दो लीनियर इक्वेशन साइमल्टेनियसली सॉल्व किए, यस और नो, एंड समझो x is equal to 10 and y is equal to 20 आया, इसका मतलब 10 comma 20 is the point of intersection. P comma Q is the point of intersection of बोलो those two lines. P comma Q is the point of intersection of those two lines. कुछ गया क्या दिमाग में? यस और नो? अच्छा बताओ बच्चों, मैं ऐसा लिखा तो चलेगा क्या बताओ? The point of intersection, the point of intersection of x plus y is equal to 50 and let's say x minus y is equal to 10 is 30 comma 20. क्यों ऐसे बच्चों? अच्छा एक काम करो, x plus y is equal to 50 में x 30 y 20 कर दो, 30 प्लस 20 50 आता है क्या? एंड 30 माइनस 20 10, तो दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो गए। तो ये 30 comma 20 can satisfy both the equations, that's why it is a point of intersection. मतलब देखो बच्चों, ultimately x plus y is equal to 50 पे वो सारे पॉइंट्स है जो x plus y is equal to 50 satisfy करते हैं। X minus y is equal to 10 पे वो सारे पॉइंट्स है जो x minus y is equal to 10 को सेटिस्फाई करते हैं। बट आप बताओ 30 कॉमा 20 एक ऐसा पॉइंट है जो दोनों को सेटिस्फाई करता है, इसका मतलब ये दोनों लाइन पे है, एंड दोनों लाइन पे है मतलब कहां होगा भाई? एक पॉइंट है जो दोनों लाइन पे है तो कहां होगा? ऑब्वियसली दोनों पे है मतलब it's a point of intersection of two lines, it's a point of intersection of two lines. Yes और नो? करेक्ट है, क्योंकि line is a set of all the points satisfying the given equation, satisfying the given equation. तो क्यों आपको ये लगा कि 30 comma 20 point of intersection है? एज 30 कॉमा 20 बोलो सेटिस्फाइज बोथ द इक्वेशंस। मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? एज, हाँ बोलो, इफ वी पुट, इफ वी बोलो put x is equal to 30 comma y is equal to 20, both equations are satisfied. Can I say like that? Both equations are बोलो सेटिस्फाइड. दोनों इक्वेशन सच्ची में सेटिस्फाइड है क्या? यस और no? Both the equations are satisfied. अगर मैं x 30 and y 20 लिखा तो दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाते, इसलिए 30 comma 20 is the point of intersection. एक काम करो, ये दो इक्वेशन साइमल्टेनियसली सॉल्व करते तो अब y y कैंसिल हो जाता, 2x is equal to 60 आता, तो x is equal to क्या? 30. Put the value of x is equal to 30 in any equation, y क्या आता? 20. Therefore 30 comma 20 is the point of intersection. जो मैंने लिखा है ऊपर 10 पॉइंट वापस एक बार पढ़ो। On solving two linear equations simultaneously, if we get x is equal to p and y is equal to q, then p comma q is the point of intersection of two lines. P comma q is the point of intersection of two lines. Okay, a linear equation has how many roots? बोलो 1. A quadratic equation 2. A cubic equation. अच्छा रूट मतलब क्या बच्चों?
Value of x which can satisfy the equation is known as root of the equation. लिखो इधर बाजू में, value of x, value of x which बोलो satisfies the equation is known as, is known as बोलो root of the equation is known as बोलो मेरे भाई root of the equation. Value of x which can satisfy the equation is known as root of the equation. So linear equation has how many roots? 1. Quadratic equation 2. A cubic equation has 3 roots. अब कुछ बेसिक क्वेश्चंस आपको दिए कैलकुलेशन ओरिएंटेड, जो एक्चुअली सेवन्थ एट का बच्चा भी कर सकता है अगर थोड़ा सा वो कैलकुलेशन में स्ट्रांग है तो। करेंगे सॉल्व? चलो, x plus 4 divide by 4 plus x minus 5 divide by 3 is equal to 11, find the value of x. इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने का कभी-कभी और एक तरीका हो सकता है with options, with options, but हमेशा कोई ऑप्शन से टाइम बचेगा ये मत समझो बच्चों, उल्टा वो ऑप्शन पुट करके आप समझो ऑप्शन रहेंगे three by five, eight by nine, तो मतलब ऑप्शन से पुट करके चेक करने के लिए ज्यादा टाइम लगेगा, उससे फास्ट सोल्यूशन आएगा तुम्हारा। यस और नो? चलो बोलो कैसे सॉल्व करेंगे। पहले तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते, हम्म, क्या आएगा बोलो, three x plus twelve plus four x minus twenty divided by twelve is equal to eleven. चलो बोलो three x plus four x कितना आता है ये, seven x minus eight is equal to one thirty two. Therefore seven x is equal to one forty, x is equal to twenty, x is equal to twenty. Whether this is the answer, x is equal to 20 is the answer. पक्का बच्चों, x is equal to 20 is the answer. चलो next, y plus 11 divided by 6 minus y plus 1 divided by 9 is equal to y plus 7 divided by 4, then the value of y is equal to, चलो लेफ्ट हैंड साइड में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँ क्या? चलो 9 6 इधर 54 कर दूँ। हाँ चलो न्यूमरेटर बताओ, 9y plus 99 minus 6y minus 6, minus ही होगा ना, सही है, इज इक्वल टू बोलो y plus 7 divided by 4। हाँ चलो नेक्स्ट इधर बताओ न्यूमरेटर एक बार वापस बताओ ठीक से, नाइन वाई माइनस सिक्स वाई कितना आता है, three y plus ninety three divided by fifty four is equal to y plus seven divided by four. एक काम करो, चलो वापस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते करेंगे क्या? हाँ चलो बोलो बोलो क्या रहेगा, twelve y plus three seventy two is equal to fifty four y plus 378। तो 54y माइनस 12y कितना आता है? 42y is it equal to minus 6, therefore y is equal to minus 6 by 42. Tell me whether answer is minus 1 by 7. Is it minus 1 by 7? अब आप बताओ बच्चों, यहाँ पे ऑप्शन रख दिए भी होते मैंने आपको, तो ऑप्शन पुट करके चेक करने के लिए ज़्यादा टाइम लगता कि नहीं? इतना आसान है क्या? अगर समझो ऑप्शन होते minus one by seven, minus one by eight, minus three by five, option में पुट करके किसके लिए एग्जैक्टली सेटिस्फाई हो रहा है वो ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है ना। सॉल्व करना बेटर है कि नहीं? आपको लग रहा है कि हम लोग बेसिक बेसिक कैलकुलेशन कर रहे हैं? चलो बोलो अगला क्वेश्चन करना है सॉल्व। बोलो twelve x plus one divide by four is equal to, ऐसा कुछ दिया हुआ है। चलो करें सॉल्व। लेफ्ट हैंड साइड बताओ पहले क्या है। Twelve x plus one divided by four is equal to, बोलो five into three x minus one कितना आता है? नहीं, पहले तो डिनोमिनेटर बताओ। Is it fifteen x minus five? Tell me is it forty five x square? सही है क्या? Forty five x square minus three x minus fifteen x plus one, सही है क्या? हाँ बोलो, plus ten x minus twenty five. नहीं समझ रहा है भाई, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन समझता है ना? पहले मैंने fifteen x minus one into three x minus one का प्रोडक्ट किया एंड फिर ऑब्वियसली उसमें क्या ऐड किया, फाइव इंटू बोलो टू एक्स माइनस फाइव, सही है। चलो लेफ्ट हैंड साइड बताओ एक बार वापस, twelve x plus one divided by four is equal to बोलो forty five x square hmm minus eight x hmm minus twenty four divided by fifteen x minus five, सही है क्या? चलो और एक बार क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे क्या? हम्म, करो fifteen x minus fifteen into twelve x plus one करो, कितना आता है? One eighty x square, one eighty x square आता है क्या? हम्म, फिर प्लस फिफ्टीन एक्स बराबर है ना बच्चों, minus one eighty x, minus one eighty x है ना? अच्छा वन एटी एक्स स्क्वायर ये करेक्ट है, प्लस फिफ्टीन एक्स वहाँ तक करेक्ट है, minus fifteen into twelve x बराबर है नहीं?
वेट वेट वेट, ये twelve x plus one divide by four correct था, is equal to forty five x square minus eight x minus twenty four सही है। अब मैं ट्वेल्व एक्स प्लस वन का and fifteen x minus five का मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ। Twelve x plus one and fifteen x minus five का मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ। हाँ, तो क्या रहा है प्लस, अच्छा प्लस है क्या उधर, अच्छा ये फाइव है, ये फिफ्टीन एक्स माइनस फाइव है। काम का चीज छोड़ के बाकी सब कुछ कर। चलो बोलो, is it one eighty x square? हाँ बोलो, प्लस फिफ्टीन एक्स कितना आता है, प्लस फिफ्टीन एक्स, ये सही है ना, प्लस फिफ्टीन एक्स, हाँ then minus sixty x minus five, सही है, इज इक्वल टू क्या आ रहा है बोलो, one eighty x square minus thirty two x minus ninety six, इतना ही है ना। क्या कैंसिल हो गया बताओ, one eighty x square, one eighty x square cancel. Left hand side में क्या बचा उतना बता दो, fifteen x minus sixty x, is it minus forty five x minus five is equal to minus thirty two x minus ninety six, सही है क्या? एक काम करो, फोर्टी फाइव एक्स को उधर लेके जाओ तो क्या बन जाएगा, thirteen x is equal to वो नाइन्टी सिक्स को इधर लेके आओ तो क्या बन जाएगा, ninety one, therefore x is equal to seven, x is equal to seven, सही है। Final answer is x is equal to seven, समझा भाई? X is equal to seven is answer. Next, x plus twenty four divided by five is equal to, बोलो क्या आएगा ये, sixteen plus x divided by four. यहां तक समझा क्या आपको? चलो और एक बार क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, four x plus ninety six is equal to eighty plus five x, तो बोलो नाइन्टी सिक्स माइनस एट्टी कितना आता है, sixteen is equal to five x minus four x, that is x, therefore x is equal to sixteen. Tough था बच्चों ये। Find the solution for, solution for मतलब क्या? मतलब ये साइमल्टेनियसली सॉल्व करके एक्स एंड वाई के वैल्यूज लाओ, मतलब ऐसे एक्स एंड वाई के वैल्यूज लाओ which will satisfy both the equations, which will satisfy both the equations. यही क्वेश्चन हुआ ना। तुम सच्ची में हो क्या कंफर्टेबल में भाई? आपको समझ रहा है ना ये ये बुक कंप्लीट कर रहे हो क्या सब लोग? आपको लग रहा है ये बुक कंप्लीट 380 पेज कंप्लीट करना मजाक नहीं है, ये भी समझा रहेगा। पहले दिन तो आपको लगा रहेगा कि भाई धाड़ धाड़ कंप्लीट कर देंगे। आपको समझता है ना, अपन 12 13 जो भी लेक्चर है पेज नंबर 83 तक आए, 300 बाकी है।
बराबर है या नहीं है? और जो भी हम करेंगे आराम से, इसी स्पीड से अपन आराम से कंप्लीट कर सकते हैं, तब अपन बोलेंगे ना कुछ अपना पढ़ाई हो गया करके, ऐसे नहीं बोल सकते ना, है कि नहीं? हाँ, चलो बोलो, ये दो इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना है। चलो बताओ पहला इक्वेशन क्या है? Three x plus four y is equal to seven. अच्छा जो सेकंड वाला इक्वेशन है ना बच्चों, उसके दोनों साइड फोर से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा बोलो? Sixteen x minus four y is equal to twelve. अब बताओ इन दोनों का एडिशन करें या सब्ट्रैक्शन? एडिशन करें या सब्ट्रैक्शन? एडिशन, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो answer is nineteen x is equal to nineteen. तो x is equal to one. Put the value of x is equal to one in any equation, किसी में भी x is equal to one ये वैल्यू रख दो आप, बोलो क्या रहेगा आंसर? थ्री इंटू एक्स, एक्स कितना है one, plus four y is equal to seven, therefore four y is equal to four, answer y is equal to one, y is equal to one is the answer. मतलब can I से one comma one is the point of intersection of these two lines? One comma one is the बोलो point of intersection. One comma one is the point of intersection of two lines. Point of intersection of बोलो टू लाइंस, या one comma one is the solution, ऐसे बोल सकते हो आप। तो ये वन कॉमा वन ये ऐसा पॉइंट है which is lying on both the lines, which is lying on both the lines, that's why this is the point of intersection of two lines. समझा क्या बच्चों? अब, अब मैं एक आंसर देता हूं कि अब किसी को लगता है कि नहीं सर मुझे पहले कुछ भी नहीं पता था, तो कुछ भी नहीं पता था तो आपने वो पहले दिमाग से निकाल के आपको ध्यान देना पड़ेगा ना यहाँ पे, तो समझेगा। आपको लगेगा आपको नहीं समझ रहा सर, थोड़ा प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है, अरे थोड़ा समझ रहा है, समझ रहा है, समझ गए, बराबर है कि नहीं? उसको एक फ्लो में भी तो जाना पड़ेगा ना अपने को, है कि नहीं? या कोई अचानक से कुछ होने वाला है, कुछ नहीं आता था आ गया, है कि नहीं? पढ़ाई तो करना पड़ेगा कि नहीं बीच में। चलो next, x plus five y is equal to thirty six, ये पहला इक्वेशन है, एंड दूसरा इक्वेशन है x plus y divide by x minus y is equal to five by three, ये सॉल्व करना है। चलो बताओ पहला इक्वेशन क्या है? X plus five y is equal to thirty six. चलो let us say this is equation one. Second equation जो है ना बच्चों, एक काम करो उसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, क्या आता है बोलो? Three x plus three y is equal to five x minus five y. सब कुछ लेफ्ट हैंड साइड में लो, three x minus five x कितना आता है? Minus two x plus eight y is it equal to zero.
Is it equal to 0? Therefore हाँ बोलो क्या आएगा? Two x is equal to eight y. वो टू एक्स को उधर भेज दिया तो two x is equal to eight y हो रहा है कि नहीं? तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ रहा है? Four y. X is equal to four y आ रहा है क्या? एंड एक काम करते हैं, will put the value of x is equal to four y in first equation, चलेगा क्या? तो फर्स्ट इक्वेशन क्या हो जाएगा बोलो? Four y plus five y, नहीं समझा आपको, is equal to thirty six. Therefore हाँ बोलो, nine y is equal to thirty six, y is equal to four and y is equal to four है तो एक्स कितना रहेगा? सिक्सटीन। तो sixteen comma four is answer. Sixteen comma four is the point of intersection of these two lines. Yes or no? Can I say 16 comma 4 is the solution for this? क्या आंसर है इसका बोलो? 16 comma 4 is the बोलो solution. या ये x and y के वैल्यूज है, do you agree? या is the point of intersection of these two lines, ऐसे भी बोल सकते हो आप। करना है नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व। बोलो 3 divided by x plus y plus 2 divided by x minus y is equal to 3। करेंगे सॉल्व? ऐसे इस टाइप का हो सकता है कि ऑप्शन से बेटर रहेगा, बट फिर भी अपन पूरा सॉल्व करेंगे यहाँ पे, है ना पेशेंस उतना? चलो अपन साथ में सॉल्व करेंगे बच्चों। पहला वाला जो इक्वेशन है उसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, क्या आएगा? न्यूमरेटर डिनोमिनेटर क्या आएगा बोलो? X square minus y square, x plus y into x minus y, सही है। चलो न्यूमरेटर बताओ, three x minus three y plus two x plus two y is it equal to three? Equal to three. तो बोलो इधर three x plus two x कितना था ये? Five x minus y divided by three is equal to x square minus y square. समझा है क्या बताओ? यहां तक समझा है क्या भाई? पक्का? हाँ, चलो ये, ये भी आप सॉल्व करो। डिनोमिनेटर क्या आएगा? X square minus y square. चलो न्यूमरेटर बताओ, two x minus two y plus three x plus three y is equal to eleven by three is equal to eleven by three. तो टेल मी ये two x plus three x कितना आता है? Five x plus y divided by eleven by three, divided by बोलो eleven by three is equal to x square minus y square. समझा क्या बच्चों? तो आपको दिख रहा है कि मैंने x square minus y square का वैल्यू दो बार फाइंड किया। तो एक काम करते, ये जो दो बार x square minus y square का वैल्यू आया था ना, इसको इक्वेट कर देते, चलेगा क्या? तो बोलो देयरफॉर, हाँ क्या आएगा बोलो? Five x minus y divide by three is equal to five x plus y divided by eleven by three, तो डिवाइड बाय इलेवन एंड ऊपर कर दूं क्या इंटू थ्री, चलता है क्या ऐसे? डिवाइड बाय इलेवन बाय थ्री था, चलता है क्या ऐसे? चलो बोलो, अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँ क्या मैं? बोलो क्या आएगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया तो, बोलो जल्दी। Fifty five x minus eleven y, इधर डायरेक्ट आप नाइन से मल्टीप्लाई करो ब्रैकेट में, हाँ बोलो forty five x plus nine y, do you agree? तो फिफ्टी ये एक्स वाले सारे टर्म एक साइड में ले लो, तो क्या बन जाएगा बोलो, ten x is equal to twenty y, ten x is equal to twenty y, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ रहा है, two y, x is equal to two y तक प्रूव हुआ क्या फिर? X is equal to two y तक प्रूव हुआ क्या मेरे भाई? थोड़ा स्पेस कम है इधर बट कर सकते हो ना manage. X is equal to two y तक प्रूव हुआ क्या? अब बता बच्चों, ये जो पहला वाला इक्वेशन था, ध्यान दे रहे हो क्या मुझे बताइए, x is equal to two y तक प्रूव हुआ? ये जो पहला इक्वेशन था जो हमने डिराइव किया था उसमें x is equal to two y रखते, चलेगा क्या? चलो पहला वाला, ये जो इक्वेशन वन था ना पहले वाला, समझो ये इक्वेशन वन था, उसमें shall I put x is equal to two y, तो फाइव इंटू एक्स, एक्स कितना है टू वाई, तो फाइव इंटू टू वाई कितना हुआ टेन y, ten y minus y nine y, ध्यान दे रहे हो क्या? डिवाइडेड बाय क्या है बोलो थ्री इज इक्वल टू, ध्यान है क्या सबका, इज इक्वल टू, हाँ बोलो एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह क्या लिखो टू वाई, तो टू वाई का स्क्वायर कितना आता है four y square minus y square, four y square minus y square three y square, समझा क्या? तो इधर लेफ्ट हैंड साइड क्या आया three y, right hand side क्या है three y square, therefore y is equal to कितना आया one, three y three y क्या, दोनों को थ्री वाई से डिवाइड करो तो वाई इज इक्वल टू वन आएगा, and y is equal to one है तो एक्स इज इक्वल टू कितना रहेगा टू, यस और नो, एक्स टू वाई वन, तो two comma one is the point of intersection, two comma one. अच्छा सुनो एक मिनट, अभी आपको डाउट है टू कॉमा वन करेक्ट है क्या? अपन दो सेकंड में क्रॉस चेक कर सकते हैं अगर अपन कैलकुलेशन में फास्ट है तो। ध्यान दे रहे हैं क्या? Three divided by x plus y कितना है बताओ, x, x plus y three, तो थ्री बाई थ्री कितना हुआ one, two divided by x minus y कितना है बताओ, टू माइनस वन वन, तो टू बाई वन कितना, टू बाई वन टू रहता है, टू, टू प्लस वो थ्री डिवाइड बाई कितना आया था, थ्री बाई थ्री वन आया था, तो वन प्लस टू आंसर थ्री आया कि नहीं? अगले इक्वेशन में भी पुट करके देखो, two divide by x plus y कितना है थ्री, तो टू बाई थ्री बराबर है ना, plus three divide by x minus y कितना है वन, तो बोलो इसका आंसर इज थ्री एंड इधर two plus nine eleven by three.
इलेवन बाई थ्री था कि नहीं वो? समझा कि नहीं? तो correct answer is x is two and y is one. X is two, y is one. समझ है आपको ये? है सबका ध्यान इधर पक्का? क्या आप हर चीज, अ, मतलब कोई भी चीज आसान लगी कि टीचर ने अच्छा पढ़ा, ऐसा होता है क्या? तो फिर तो टीचर के लिए काम बहुत आसान हो गया ना, डिफिकल्ट चीज पढ़ाने का ही नहीं। स्टूडेंट बोलेगा यार थोड़ा लेंदी चीज पढ़ाने का ही नहीं। तुमने समझ रहा है ना, अच्छा बोलने से तुम्हें मार्क्स नहीं आते, समझता है क्या? अच्छा अच्छा, जो अपन जो कंसेप्ट है वो पढ़े, फिर इजी हो डिफिकल्ट हो, हम उसने, हम, हमने उस पर मेहनत डाल के इजी बनाना चाहिए, है कि नहीं? चलो next, monthly income of two persons are in the ratio of four is to five and their monthly expenditures are in the ratio of seven is to nine. If everyone saves 50 rupees per month, इस टाइप का क्वेश्चन तो रेशियो में भी किए थे सॉल्व अपन ने। फाइंड देयर मंथली इनकम्स, तो ऐसे लिखते हैं लेट मंथली इनकम्स बी, ये थे क्या रेशियो में ऐसे क्वेश्चन सॉल्व? मंथली इनकम्स बी, हाँ कितना मंथली इनकम बोलो, four x comma five x. तो अपने को इनकम ही फाइंड करना है बाद में, तो बोलो ये four x and five x, तो इनकम में से आप सेविंग डिडक्ट करो, एवरीवन सेव्स 50, तो four x minus fifty, five x minus fifty, income में से सेविंग डिडक्ट कर लिया, तो ये एक्सपेंडिचर का रेशियो रहेगा। एंड एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना है, सेवन बाय नाइन, ये एक्सपेंडिचर का रेशियो है, है या नहीं? बस ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके आंसर लाओ, बोलो क्या रहेगा answer, thirty six x minus four fifty is equal to thirty five x minus three fifty, therefore x is equal to hundred, therefore monthly incomes are, बोलो मंथली इनकम्स आर, बोलो four hundred comma five hundred. Cross check करना है, दो सेकंड में होता है। Four hundred five hundred, four is to five का रेशियो है क्या? है। चलो दोनों में से पचास डिडक्ट करो, क्या आता है? Three fifty four fifty and three fifty four fifty expenditure रहेगा जो सेवन इज टू नाइन है, three fifty four fifty seven is to nine, पचास से डिवाइड करो उसको, यस और no. Standard format of a quadratic equation is, बोलो a x square plus b x plus c is equal to zero. देखो मैंने बच्चों क्वाड्रेटिक लीनियर इक्वेशन में भी मैंने थोड़ा कैलकुलेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन लिया है यहाँ पे। अच्छा आपको लगता है कि यहाँ पे खत्म होता है फिर लीनियर इक्वेशन? आपको मालूम है प्रीवियस चैप्टर, उसके प्रीवियस चैप्टर का उतना एक्सपीरियंस है, सब बाद में और क्वेश्चन आ जाते हैं लास्ट में। समझ है आपको ये? इसमें भी सौ के ऊपर पॉइंट रहेंगे, कितने?
115, 115 पॉइंट्स है इस चैप्टर में भी। चलो, a x square plus b x plus c is equal to 0, where a is not equal to 0 is a standard format of a linear equation. मैंने इस बुक को कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन क्यों नाम दिया है, थोड़ा बहुत समझा रहेगा अभी आपको। मुझे रिवीजन ही करना होता, आपको फील गुड फैक्टर करवाना था। मैं आधे घंटे में चैप्टर बता देता हूँ, चैप्टर बता आपको बोलता बच्चों सब आ गए ना आपको, आप भी बोलते हाँ सर, फायदा कुछ भी नहीं है या नहीं, सिर्फ मेरा मार्केटिंग होता, फायदा कुछ भी नहीं है मेरा। मैं मेरा मार्केटिंग करने के लिए सबसे ज्यादा मैं प्रोडक्ट पे ध्यान देता हूँ। दो चीजें होती है मार्केटिंग के लिए, प्रोडक्ट और प्रमोशन, प्रोडक्ट एंड प्रमोशन। तो प्रमोशन भी इंपॉर्टेंट है, प्रोडक्ट भी इंपॉर्टेंट है, बट मुझे लगता है कि जब सर्विस सेक्टर है, टीचिंग है, तो प्रोडक्ट का इंपॉर्टेंस 95% है, प्रमोशन का 5% है। I am not saying zero, but क्योंकि हम भी मार्केटिंग करते हैं, बट वो हम काम करते पहले उसका मार्केटिंग करते, समझा या नहीं? भाई हम कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन लेंगे तो ये मार्केट हम 15 मिनट बोलते रिवीजन लेंगे, बट 60 घंटा पढ़ाना पड़ता है उसके लिए, है या नहीं? साथ साथ में 380 पेजेस मुझे भी लिखना पड़ता है एक्सप्लेन करते करते, है या नहीं? ऐसे ही होता है क्या? ये नहीं होता है ना मेरे भाई, आप समझ रहे हो क्या? हाँ, चलो, a x square plus b x plus c is equal to 0, where a is not equal to 0, where a is not equal to 0। A 0 नहीं हो सकता क्योंकि ए 0 हो गया तो फिर तो लीनियर इक्वेशन ही हो गया, करेक्ट है। एंड और एक फॉर्मेट है जो शायद आपको याद आए, आता रहेगा, क्या फॉर्मेट है बोलो? X square minus sum of roots. ये हमने डिराइव, अब यही रेगुलर बैच होता तो यही पहले दिन बताया नहीं जाता है, फिर वापस आराम आराम से एक बार और आता है, समझता है कि नहीं? 3-4 लेक्चर के बाद एक्स स्क्वायर माइनस बोलो sum of roots into x plus बोलो product of roots is equal to 0 is a standard format of a quadratic equation. Standard format of a quadratic equation. Yes और no? Okay. Find the roots of x square minus 9x plus 20 is equal to 0. X square minus 9x plus 20 is equal to 0. ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? इसके रूट्स फाइंड करना है, ध्यान दे रहे हो क्या? तो बता बच्चों, अगर इस इक्वेशन के अपने को रूट्स फाइंड करना है तो ध्यान दो सब लोग प्लीज। अच्छा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्या? अच्छा compare it with standard format a x square plus b x plus c and बताओ ए कितना है? 1, बी कितना है? माइनस नाइन एंड सी कितना है? 20। सब लोग प्लीज ध्यान दो। तो पहला तरीका रूट फाइंड करने का, एक्स का वैल्यू, रूट मतलब क्या बच्चों? Value of x which can satisfy the quadratic equation is known as root of the equation. बताओ value of x which can satisfy the quadratic equation is known as root of the equation. तो x का पहला वैल्यू होता है which can satisfy the equation, वो होता है minus b plus under root b square minus four a c divided by two a, and दूसरा वैल्यू होता है minus b minus under root b square minus four a c divided by two a. तो एक बार प्लस एक बार माइनस, ये होता है value of x which can satisfy the equation. तो अब बताओ इस क्वेश्चन में माइनस बी कितना आएगा बोलो, 9 आएगा कि नहीं, प्लस और minus under root b square कितना है बताओ, 81 माइनस 4 इंटू ए, 4 इंटू ए कितना है 1, इंटू सी कितना है 20 है या नहीं है, divide by two a, two a मतलब कितना होगा 2 इंटू 1। चलो इधर ध्यान है क्या सबका, पहले वो बताओ मुझे। तो आप मुझे बताओ बच्चों, ध्यान है सबका इधर, ये बताओ 9, हाँ बोलो 81 माइनस 80 मतलब वो प्लस और माइनस अंडर रूट 1 आ रहा है, तो ये क्या है 9 बोलो प्लस 1 डिवाइड बाय 2 और बोलो 9 माइनस 1 डिवाइड बाय 2, तो 9 प्लस 1 डिवाइड बाय 2 कितना आता है 5, 9 माइनस 1 डिवाइड बाय 2 कितना आता है 4। तो कहना है 5 comma 4 are the two values of x which can satisfy this equation. 5 comma 4 are the बोलो रूट्स। 5 कॉमा 4 ये ऐसे दो वैल्यूज है जो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देते हैं, तो 5 कॉमा 4 आर द रूट्स। ये समझा क्या बताओ आप मुझे। अब आपको क्या लग रहा है, ये मैंने ऐसे सॉल्व करने के बाद आपको क्या लगा, आपको लगा कि सर ये बहुत लेंदी हो गया, हमारे पास शॉर्टकट है। तो मैं भी जानता हूँ शॉर्टकट, बट मैं पहले क्वेश्चन में आपको तीनों तरीके से बताना चाहता हूँ, इसलिए इतनी जगह कम है फिर भी मैं लिखा हूँ, समझा क्या, क्योंकि मैं आपको थोड़ा ये तीनों तरीके से बताना चाहता हूँ। बट आप बताओ ये जो तरीका है, कहना है ये बहुत लेंदी है, बट ये काम का ही नहीं है कि कोई फिर तो शॉर्टकट से जो क्वेश्चन नहीं सॉल्व होगा, ये, ये तो ऐसे सॉल्व करना पड़ेगा ना अपने को। अब हर क्वेश्चन शॉर्टकट से सॉल्व होने वाला है क्या, नहीं। तो आप बताओ क्या शॉर्टकट है, बताओ इक्वेशन क्या था एक बार मुझे वापस बताओ, x square minus nine x plus twenty. तो अभी जो बात कर रहे हैं वो किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, शॉर्टकट। तो बोलो शॉर्टकट से कैसे सॉल्व करेंगे, find the value of a into c. A into c का वैल्यू कितना है 20। प्लीज ध्यान दो बच्चों, ध्यान दो, बाद में लिखो। Find the value of a into c, यहां तक लिखेंगे आप। ए सी का वैल्यू कितना है 20। और सुनो, ऐसे दो नंबर फाइंड करो जिसका प्रोडक्ट ए सी है, मतलब कितना है 20, एंड सम बी है, एंड बी का वैल्यू 9 नहीं है, माइनस नाइन है। तो ऐसे दो नंबर बताओ जिसका सम माइनस नाइन है एंड प्रोडक्ट 20 है, minus five minus four, five four नहीं बोलने का, बोलने का माइनस फाइव माइनस फोर। तो बताओ इज इट एक्स स्क्वायर, मैं ये जो नाइन एक्स है उसको मैं minus five x minus four x लिखा, ये plus twenty as it is लिखा, कोई प्रॉब्लम है आपको? अब बताओ x square minus five x में एक्स कॉमन माइनस फाइव, इधर four common, x minus five is equal to zero, इसमें एक्स माइनस फाइव कॉमन, तो क्या रहा x minus four is equal to zero. तो x minus five is zero और एक्स माइनस फोर इज जीरो, दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, मतलब या तो पहला नंबर जीरो या दूसरा नंबर। तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ये x minus five and x minus four ये फैक्टर्स है, ये क्या है फैक्टर्स, एंड रूट्स क्या आएंगे बोलो five comma four are the roots of the quadratic equation.
यस और नो? एंड आप बताओ, और एक है हमारे पास जिसको हम क्या बोलते हैं, सुपर शॉर्टकट। तो सुपर शॉर्टकट कभी भी एप्लीकेबल है क्या? नहीं। कब एप्लीकेबल है? When a is equal to 1। A is equal to 1 नहीं रहा, 1 अगर नहीं है super shortcut is not applicable. तो इक्वेशन क्या था एक बार वापस बताओ, x square minus nine x plus twenty is equal to zero. Whether super shortcut is applicable? Yes, because a is equal to 1। तो ऐसे दो नंबर बताओ जिसका प्रोडक्ट है c, एंड यहां पे ए सी मतलब c होगा ना, क्योंकि ए 1 है, तो जिसका प्रोडक्ट है c एंड सम है b, तो सम कितना चाहिए? माइनस नाइन, प्रोडक्ट कितना चाहिए? 20। तो ऐसे कौन से दो नंबर है? माइनस फाइव माइनस फोर। तो सीधा सीधा पहला नंबर क्या था? माइनस फाइव, तो लिखने का माइनस फाइव। दूसरा नंबर क्या था? Minus four is equal to zero. Therefore x is equal to 5 और x is equal to 4। Therefore five comma four are the roots of the equation. तो मैंने एक ही क्वेश्चन तीन तरीके से सॉल्व किया, समझा क्या आपको? पहला जो सबसे लेंदी मेथड, जो फॉर्मूला वाला मेथड है, दूसरा शॉर्टकट, तीसरा सुपर शॉर्टकट। सुपर शॉर्टकट कब एप्लीकेबल है? When a is equal to 1, when a is equal to 1, super shortcut is applicable. सही है, समझा भाई? चलो, first root of the quadratic equation क्या होता है फिर? फर्स्ट रूट बोलो, first root of quadratic equation क्या होता है? Minus b plus under root बोलो b square minus four a c divided by two a. ये फर्स्ट रूट है। व्हाट इज सेकंड रूट बोलो? Minus b minus under root b square minus four a c divided by two a. पहले आप ऊपर का कुछ लिखना बाकी है तो लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं वेट करता हूँ आपके लिए। क्या ना इसे ये जो फर्स्ट रूट सेकंड रूट लिखा है मैंने, ये भी रिपीटेशन ही है ऊपर का, ऊपर यही फॉर्मूला यूज किया है हमने। अच्छा, ये दोनों रूट्स ऐड करेंगे तो सम क्या आएगा? Minus b by a, and अगर ये दोनों का प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा? C by a. रेगुलर बैच में मैंने प्रोडक्ट, सम प्रोडक्ट करके दिया था, याद है क्या आपको ये सब? सम किया तो क्या आएगा? Minus b by a, and product क्या आएगा? C by. जस्ट एग्जाम्पल क्या आएगा, सम अभी भी देख रहे हैं, सम करना तो बहुत ही आसान है। तो अब बताओ first root and second root add किया तो क्या आएगा? Denominator two a, numerator minus b plus under root b square minus four a c minus b minus under root बोलो b square minus four a c. तो ये प्लस ये माइनस कैंसिल हुआ, तो आंसर क्या है बोलो? Minus two b divided by two a. तो answer is minus b by is sum of roots.
एंड वैसे ही प्रोडक्ट करके, एक्चुअल में प्रोडक्ट करके भी आंसर ला सकते हैं। अब छोड़ो, डायरेक्ट याद रख कर रख लेते हैं। अभी क्या है प्रोडक्ट ऑफ रूट बोलो? C by A, and sum of roots is minus b by A, sum of root minus b by A, product of roots is c by A. Is that clear my friends? Okay, 23, find the roots of quadratic equation. Okay, also find sum of roots and product of root. ध्यान है सबका इधर? 23, 24, 25, बस आज अपने को 25 तक ही जाना है, चलेगा? Find roots of quadratic equation and also find sum of roots, product of roots. ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? प्लीज प्लीज मुझे ध्यान। यहां पे बताओ, अगर आपको किसी को डायरेक्ट सम ऑफ रूट जानना है तो उसके पास चॉइस है क्या? क्या फॉर्मूला है? माइनस बी बाय ए। तो आंसर बताओ, seven by three minus minus seven by three. And चलो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स जानना है तो उसके बाद डायरेक्ट चॉइस है क्या? क्या प्रोडक्ट ऑफ रूट का फॉर्मूला है? सी बाय ए। तो सी कितना है? माइनस ट्वेंटी बाय थ्री। सही है बच्चों? अच्छा, ये sum of root product of root आ गया। अब अपने को साथ साथ में क्रॉस चेक भी करना है। ध्यान दे रहे हो यहाँ पे? अपने को पास टाइम है अभी यहाँ पे फिलहाल। चलो बोलो इक्वेशन क्या था? बोलो three x square minus seven x minus twenty is equal to zero. Whether super shortcut is applicable? No, क्योंकि ए वन नहीं है। तो क्या फॉर्मूला से सॉल्व करेंगे? नहीं, पहले शॉर्टकट से ट्राई करेंगे ना। सुपर शॉर्टकट पॉसिबल नहीं है, बट शॉर्टकट है ना। तो चलो ए सी का प्रोडक्ट कितना है? A into C minus six sixty नहीं बोल सकते, minus sixty, sixty minus sixty में फर्क है, समझा है नहीं? ए सी कितना है? माइनस सिक्सटी है या नहीं है? ऐसे दो नंबर बताओ जिसका प्रोडक्ट माइनस सिक्सटी है एंड सम बी है, बी कितना है? माइनस सेवन। तो बोलो minus twelve plus five, minus twelve plus five का सम कितना है? माइनस सेवन, प्रोडक्ट कितना है? माइनस सिक्सटी। तो कैसे लिखूं? थ्री एक्स स्क्वायर, आपने क्या दो नंबर बताए थे? Minus twelve x plus five x. तो minus twelve x plus five x मतलब माइनस सेवन एक्स ही हुआ ना बच्चों। ये minus twenty is equal to zero. तो अब बताओ three x square minus twelve x में थ्री एक्स कॉमन लो, क्या रहेगा ब्रैकेट में? एक्स माइनस फोर, इधर फाइव कॉमन लो, x minus four is it equal to zero. चलो एक्स माइनस फोर कॉमन लो, ब्रैकेट में क्या रहेगा? Three x plus five is it equal to zero. Therefore x is equal to four और x is equal to minus five by three. Do you agree? तो बोलो रूट्स आर, बोलो रूट्स क्या है? Roots are four comma minus five by three. Do you agree? And अब बताओ, सिर्फ हम क्रॉस चेक के लिए sum of roots and product of root find कर रहे हैं, वैसे हम ऑलरेडी जानते हैं कि नहीं? जानते हैं कि नहीं? एक सेकंड सिर्फ ध्यान दो। अब यहाँ पे मुझे बताओ सम ऑफ रूट्स मतलब एक रूट और दूसरा रूट ऐड करना पड़ेगा। पहला रूट क्या था? फोर प्लस minus five by three, four plus बोलो माइनस फाइव बाय थ्री। चलो बोलो four plus minus five by three का सम कितना आता है? ये थ्री एंड ट्वेल्व माइनस फाइव कितना आता है? सेवन। अपने को पहले सेकंड से पता है, नहीं समझा आपको। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स बोलो, पहला रूट क्या है? पहला रूट क्या है? फोर। दूसरा क्या है? माइनस फाइव बाई थ्री। करो प्रोडक्ट माइनस ट्वेंटी बाई थ्री। अपने को पहले सेकंड से पता है। समझा क्या आपको? ये क्रॉस चेक कैसे किया हमने, समझा क्या? एक्चुअली रूट्स फाइंड किए एंड उसका sum of root product of root लाया मैंने। कुछ जा रहा है क्या दिमाग में भाई? कौन सा चैप्टर है वगैरह समझ रहे हैं ना? हम्म, अपन CA Foundation में है वगैरह याद है ना? क्या बैठना है इंटर के बैच में? हम्म, आएंगे ना लेकिन बहुत जल्द। हम्म, हो गया क्या भाई? Sum of root product of root done क्या? क्या फॉर्मूला है सम ऑफ रूट्स का? Minus b by and product of roots का c by. For a quadratic equation a x square plus b x plus c, sum of root product of root, दोनों फॉर्मूले में क्लैरिटी है पक्का? चलो तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का sum of root product of root दोनों बताओ मुझे फटाफट। Sum of roots minus two by three या three by two, two by three minus b by a है ना। एंड चलो प्रोडक्ट ऑफ रूट बताओ, eleven by three. Next sum of roots nineteen by five, product of roots minus thirteen by five. Next sum of roots बोलो थर्टीन पी बाय टू के, पक्का क्या? And product of roots eight p minus nineteen divided by two k, c by a. Next sum of roots one by eight, product of roots minus sixty three k plus twenty five divided by eight, divide by eight. Next बोलो sum of roots zero, product of roots minus twenty five by two.
माइनस ट्वेंटी फाइव, ये two x square minus twenty five है ना, वो वहां पे बी का वैल्यू जीरो है तो इसलिए माइनस बी बाई ए भी जीरो आया। मतलब this equation is as good as two x square plus zero x minus twenty five is equal to zero. ध्यान नहीं है तुम्हारा। Two x square plus zero x minus twenty five is equal to zero, तो बी का वैल्यू जीरो है तो माइनस बी बाई जीरो ही आएगा ना। चलो नेक्स्ट बोलो, sum of roots thirteen by eight, product of roots zero. क्यों प्रोडक्ट ऑफ रूट्स जीरो है? क्योंकि सी का वैल्यू जीरो है, सी का वैल्यू जीरो है, सही है। बेसिक क्वेश्चन जो स्कूल में हम पढ़ते, बताओ A plus B bracket square क्या आता है? A square plus B square plus two A B. ये फॉर्मूला मोदी जी को भी आता है ना, उनको नहीं आता क्या? बोला था ना कहीं पे उन्होंने, पता नहीं क्या आपको? हम्म, नहीं, वो कहीं तो भाषण दे रहे थे, वहां पे बोला कि कहीं तो मेरे ख्याल से रशिया में या जापान में कहीं तो कनाडा में, कनाडा में बोला था क्या? कनाडा में ऐसे बोला था A plus B bracket square आया तो A square plus B square आता है, फिर वो एक्स्ट्रा टू ए बी आता है दोस्ती से, ऐसा वैसे कुछ तो उन्होंने बोला था, मतलब ए इंडिया है बी कनाडा है, ऐसे कुछ, बराबर है ना, ऐसा वैसा कुछ तो फिलोसॉफी दिया था, बराबर है ना, बराबर है ना। एक्स्ट्रा कहाँ से आता है ये टू ए बी? चलो A minus B bracket square, बोलो A minus B bracket square क्या होता है? A square plus B square minus two A B. Next A square plus B square is equal to, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, A plus B bracket square minus two A B. ऊपर का ही फॉर्मूला को साइड चेंज किया है सिर्फ, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको बॉक्स करूँ क्या? A square plus B square is equal to क्या फॉर्मूला है बोलो? A plus B bracket square minus two A B. Then A plus B bracket cube का फॉर्मूला क्या है बोलो? A cube plus B cube plus three A B into A plus B. अच्छा, इतना मैंने जो बॉक्स किया वही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है क्या? फिर वो ज्यादा बार आता है इसलिए मैंने बॉक्स किया है। Next A minus B bracket cube बोलो, A cube minus B cube minus three A B in bracket A minus B, सही है क्या? Next A cube plus B cube is A plus B, बराबर है ना बच्चों? A plus B bracket cube minus three A B in bracket A plus B, समझा क्या? ये ऊपर का ही फॉर्मूला का साइड चेंज किया है मैंने।
समझ आया क्या बच्चों? ये बहुत बार यूज होता है फॉर्मूला। चलो A square minus B square is equal to A minus B into A plus B, A plus B plus C bracket square is equal to A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A C. A cube plus B cube is equal to, okay, और एक फॉर्मूला है उसका, शायद आपको पता रहेगा, A plus B in other bracket A square minus A B plus B square. सही है बच्चों? बोल रहे दो दो फॉर्मूले क्यों लिखे, जो काम में आएगा वो यूज कर लेना ना आप। A minus B bracket square का ये फॉर्मूला भी है, A plus B bracket square minus four A B. थोड़ा ये राइट हैंड साइड आप सॉल्व करके देखो, आपको तुरंत समझेगा कि वो A minus B bracket square ही है। A plus B bracket square क्या आता है? A square plus B square plus two A B plus two A B minus four A B is minus two A B. मतलब क्या बचा? A square plus B square minus two A B which is A minus B bracket square. तो ये मैंने बॉक्स किए हुए तीन फॉर्मूले बहुत बार यूज होते हैं कैलकुलेशन के लिए, इसलिए मैंने तीन फॉर्मूले को बॉक्स किए, बाकी तो और भी फॉर्मूले हैं, है या नहीं? करेक्ट है बच्चों? अच्छा, यहाँ पे A cube minus B cube का भी फॉर्मूला लिख लेना आप। A cube minus B cube का ये फॉर्मूला है क्या बताओ? ए माइनस बी दूसरे ब्रैकेट में A square plus A B plus B square, ये फॉर्मूला भी है जो यूज होता है। A cube minus B cube is A minus B in other bracket A square plus A B plus B square. अब आप, अब जैसे मैं बताया कि ये कहीं आईसीआई लिखता नहीं है, ये बोलते भाई ये स्टूडेंट को स्कूल से आता है, अपनी प्रॉब्लम्स अपने को मालूम है ना, लेकिन है कि नहीं? चलो यहां तक समझे बच्चों? तो shall we stop here for the day? समझा यहां तक? Shall we stop here? Okay, online वाले बच्चे भी अच्छे से सुनो। अब अपना नेक्स्ट क्लास होगा डायरेक्टली मंडे को। कब होगा? मंडे। कल भी नहीं होगा, कल भी नहीं होगा। नेक्स्ट क्लास होगा अपना अभी मंडे को, ठीक है बच्चों? यस, नेक्स्ट अभी मंडे को मिलेंगे बराबर। अब अन-, वो मंडे के बाद में, वो हफ्ता होने के बाद जो संडे आएगा ना, उसमें फुल कंपाउंड इंटरेस्ट के साथ रिकवरी होगी, ठीक है? चलो बच्चों, बाय बाय।